नमस्कार साथियों, NCERT भूगोल कक्षा 8, बिल्कुल वही पढ़ाऊंगा जो एग्ज़ाम में आएगा, फालतू पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। टू द पॉइंट तैयार करिए। NCERT Book के अलावा बाहर से कुछ भी नहीं उठाया जाएगा। बने रहिए हमारे साथ वीडियो में अंत तक। आपका कंप्लीट और महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर के चल रहा हूँ आज। पहला टॉपिक है संसाधन। वस्तु या पदार्थ जिसकी उपयोगिता हो संसाधन कहलाती है। जिन चीज़ों का हम उपयोग करते हैं रोज़मर्रा की ज़िंदगी में, वो सभी चीज़ें संसाधन हैं। पृथ्वी है, पेड़ हैं, पौधे हैं, वायु है, प्रकाश है, जितनी चीज़ें हैं, हमारे घर का फर्नीचर है, मकान है, दुकान, ये सारी चीज़ें संसाधन हैं। संसाधन दो प्रकार के होते हैं, प्राकृतिक संसाधन और मानव निर्मित संसाधन। प्राकृतिक संसाधन वो होते हैं जो प्रकृति द्वारा बनाए होते हैं, जैसे हवा है, पानी है, प्रकाश है, पेड़ है, जंगल है, नदियाँ हैं। मानव द्वारा निर्मित संसाधन कौन से होते हैं? जो मनुष्य ने बनाए होते हैं, जैसे घर, मकान, फर्नीचर, लकड़ी, कार, ये सारे घर जो फर्नीचर हैं, ये सॉरी, ये घर के जो सामान की चीज़ें हैं उपयोग के, ये सारी चीज़ें जो हैं ये मानव निर्मित हैं, जो मनुष्य द्वारा बनाई गई हैं। तालाब प्राकृतिक होते हैं, झीलें कुछ प्राकृतिक होती हैं, कुछ मानव निर्मित होती हैं। वन प्राकृतिक होते हैं, बगीचे मानव निर्मित होते हैं। <clears throat> अब आइए प्राकृतिक संसाधन, नवीनीकरणीय संसाधन व अनवीनीकरणीय संसाधन होते हैं। नवीनीकरणीय संसाधन सूर्य का प्रकाश, पवन, वायु, ये हैं, ठीक है, पवन वायु दोनों लिख गए। नवीनीकरणीय संसाधन कोयला, जीवाश्म ईंधन, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, ये नवीनीकरणीय हैं। ये अनवीनीकरणीय हैं, गलत प्रिंट है भाई, ये आप पढ़ लीजिए, आ आगे लगा लीजिए, इनको दोबारा नहीं बनाया जा सकता, उपयोग किया जा सकता है, तो ये अनवीनीकरणीय, इनको बार बार उपयोग करते हैं, ये नवीनीकरणीय है, ठीक है। ये जो टाइपिंग मिस्टेक है, दो दूसरे यहाँ पर ये आ बना लीजिए, अनवीनीकरणीय। सर्वव्यापक संसाधन, वे संसाधन जो सब जगह होते हैं, जैसे हवा और सूर्य का प्रकाश। स्थानीय संसाधन धातुएं हैं, उपजाऊ भूमि है, ये कुछ स्थानों पर धातुएं मिलती हैं, कुछ स्थानों पर धातुएं नहीं मिलती हैं, और उपजाऊ भूमि हर स्थान पर नहीं होती है, तो ये स्थानीय संसाधन होते हैं। अगला है सतत पोषणीय विकास, सस्टेनेबल डेवलपमेंट। सस्टेनेबल डेवलपमेंट वर्तमान पीढ़ी के साथ साथ भावी पीढ़ी भी इससे लाभान्वित हो सके, ऐसा विकास, मतलब विकास ऐसा करिए जो वर्तमान में तो काम कर रहा है जैसे, लेकिन भविष्य की पीढ़ी के लिए, जैसे हम खेतों में खाद डाल रहे हैं, रासायनिक खादें, तो ये वर्तमान में तो काम कर रही हैं, लेकिन भविष्य में हमारी जो पीढ़ी आएगी वो इन खेतों का उपयोग नहीं कर पाएगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, रेड कलर से इसको रखा गया है, देखिए।
संयुक्त राष्ट्र संघ, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन ने 25 सितंबर 2015 को सतत पोषणीय विकास के लिए वर्ष 2030 तक 17 लक्ष्यों को पूरा करने का संकल्प लिया। इस संकल्पना को पूरा करने हेतु भारत सहित विश्व के अनेक देशों ने अपनी सहमति प्रदान की। इन लक्षण में फाइव पी, इन लक्ष्य होगा, लक्षण नहीं, फाइव पी पर बल दिया गया है, पीपल, प्लेनेट, प्रॉस्पेरिटी, पीस और पार्टनरशिप। ये एग्जाम में पूछा गया है, वो क्वेश्चन है, फाइव पी का अर्थ है, ये एग्जाम में पूछा जा चुका है क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। संयुक्त राष्ट्र जलवायु निकाय यूएनएफसीसी, तो ये जो है के साथ भारत ने जलवायु पहल योजना 2 अक्टूबर 2015 को सौंपी, जिसमें भारतवर्ष ने 2020 तक अपनी 40% ऊर्जा आवश्यकता का गैर नवीनीकरण स्रोतों जैसे पवन ऊर्जा, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, जल विद्युत ऊर्जा, बायोमास, परमाणु ऊर्जा से प्राप्त करने का वचन दिया था। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है रेड वाला। कृषि एवं सिंचाई, कृषि कृषि के अंतर्गत पशुपालन, मुर्गी पालन, मधुमक्खी पालन, रेशम कीट पालन, झींगा पालन, बागवानी और मत्स्य भी आता है। क्वेश्चन ऐसे पूछा गया है इसमें कि निम्नलिखित में से कौन सा कृषि के अंतर्गत नहीं आता है, ऐसा करके क्वेश्चन पूछा गया था। अगला है निर्वाह कृषि। केवल स्थानीय आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु निर्वाह कृषि होता है, जैसे हमारे जो हमारे शरीर की आवश्यकताएं हैं, हमारे दैनिक उपयोग की आवश्यकताएं हैं। और व्यापारिक कृषि वो होता है जो बाजार में बेचने के लिए हम फसलें पैदा करते हैं, गन्ना है, चाय है, ये व्यापार। खाद्य फसलें, खाद्यान्न फसलें कौन सी होती हैं? गेहूं, चावल, ये ज्वार है, जावा नहीं है, गेहूं, चावल, ज्वार, चना, मटर और ज्वार, बाजरा, ठीक है। तो ये सब क्या है? ज्वावा नहीं, ये जौ है, जौ, इसको हम पढ़ेंगे जौ, ठीक है। और नकदी फसलें कौन सी हैं? नकदी फसलें हैं गन्ना, ये गाना नहीं गन्ना, बहुत टाइपिंग मिस्टेक है, गन्ना, कपास और तिलहन, तंबाकू, ये जोड़ नहीं है, ठीक है, नकदी फसलें। और इसके बाद में पेय एवं बागायती फसलें, चाय, कहवा, कई बार नहीं कहवा, और गरम मसाले आदि, ये पेय एवं बागायती फसलें हैं। अगला है रबी की फसल, जाड़े के प्रारंभ में बोना और ग्रीष्म के प्रारंभ में काटना, गेहूं, जौ, चना, मटर, सरसों, अलसी, ये राई। और खरीफ की फसलें हैं, वर्षा ऋतु के प्रारंभ में बोना और शीत ऋतु के प्रारंभ में काटना, धान, मक्का, ज्वार, मूंग, मूंगफली। यानी ऐसा समझ लीजिए जो रबी की फसल है वो अक्टूबर के महीने में बोई जाती है और मार्च या अप्रैल के महीने में काटी जाती है, वो सारी रबी की फसलें होती हैं। खरीफ की फसलें वर्षा ऋतु में शुरुआत में बोई जाती हैं जुलाई के महीने में और अगस्त सितंबर के महीने में काटी जाती हैं, वो खरीफ की फसलें हो गई। और जायद की फसलें अप्रैल और मार्च के महीने में बोई जाती हैं, ठीक है, तरबूज, खरबूज, तरबूज, ककड़ी, सब्जियां वगैरह ये हैं, ठीक है। भारत विश्व का लगभग 22% चावल का उत्पादक है और चीन के बाद भारत का विश्व में दूसरा स्थान है चावल उत्पादन में। चीन का चावल उत्पादन में पहला पहला स्थान है।
विश्व में गेहूं उत्पादक देशों में भारत का चीन के बाद दूसरा स्थान है। भारत में उत्तर प्रदेश राज्य गेहूं का उत्पादक, भारत में उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान है और विश्व में भारत का दूसरा स्थान है, पहला स्थान चीन का है गेहूं और चावल दोनों के उत्पादन में। विश्व में चीन के लोगों ने सबसे पहले चाय पीनी शुरू की। अंग्रेजों ने वर्ष अठारह सौ उनतीस में उत्तर पूर्व भारत में वनों में आसाम चाय की खोज, आसाम के वनों की खोज कर ली, मतलब आसाम में जो है चाय के वन थे उनको खोज लिया इन्होंने। राष्ट्रीय आय किसी राष्ट्र के एक वर्ष के दौरान उत्पादित वस्तुओं व सेवाओं का भी सकल मूल्य नहीं, सेवाओं का सकल मूल्य, सेवाओं का सकल मूल्य, ठीक है। अगला है हरित क्रांति। वर्ष उन्नीस में हरित क्रांति के माध्यम से कृषि उत्पादन के क्षेत्र में क्रांतिकारी परिवर्तन आया। हरित क्रांति उन्नीस में गेहूं का ज़्यादा विशेष ध्यान रखा गया इसमें। हरित क्रांति शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग डॉक्टर विलियम गेड ने किया और भारत में एम एस स्वामीनाथन को हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। ये मोस्ट इंपार्टेंट है, स्टार लगा लीजिए इस पर। भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है? अगला है खनिज संपदा। खनिज पदार्थ वे वस्तुएं जो खोद कर धरातल से निकाली जाती हैं, जमीन से निकाली जाती हैं। धात्विक खनिज में कौन कौन है? लोहा, तांबा, सोना, चांदी और एल्यूमिनियम। अधात्मिक खनिज में कोयला, खनिज तेल, अभ्रक, गंधक, पोटास। लोहा झारखंड, उड़ीसा, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, गोवा, तेलंगाना, इनमें लोहा की खानें हैं। तांबा, तांबे की खान है राजस्थान, झारखंड, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, सिक्किम, आंध्र प्रदेश। सोना मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कर्नाटक के कोलार जिले में सर्वाधिक सोना मिलता है और उसके बाद में झारखंड में मिलता है। अगला है जस्ता एवं चांदी, ये राजस्थान में मिलते हैं। विश्व का लगभग एक चौथाई लौह भंडार भारत में है। कर्नाटक, झारखंड, उड़ीसा उत्तम किस्म के लौह भंडार में में से हैं। अभ्रक आंध्र प्रदेश, राजस्थान और झारखंड ये अभ्रक उत्पादक राज्य हैं। संगमरमर मध्य प्रदेश, राजस्थान, हीरा ये मध्य प्रदेश के पन्ना डिस्ट्रिक्ट में है। कोयले के प्रकार पीट, लिग्नाइट, बिटुमिन और एंथ्रासाइट, ये चार प्रकार का कोयला होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन इस तरीके से बना था ये कि कोयले का प्रकार निम्नलिखित में से कौन सा है, और एक इसमें से रख दिया, चार अन्य रख दिए, या कौन सा नहीं है, दोनों तरीके से पूछा जा चुका है। झारखंड, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश, असम, मेघालय, आंध्र प्रदेश, गोवा में कोयला मिलता है, यहाँ कोयले की खाने हैं। खनिज तेल की खाने कहाँ कहाँ हैं? असम, मेघालय, गुजरात, मुंबई हाई, सबसे ज़्यादा मुंबई हाई अरब सागर में मिलता है, और राजस्थान। भारत के प्रमुख परमाणु ऊर्जा उत्पादक केंद्र कौन से हैं? तारापुर महाराष्ट्र, रावतभाटा राजस्थान, कलपक्कम तमिलनाडु, नरौरा उत्तर प्रदेश, काकरपारा गुजरात, कैगा कर्नाटक और कुडनकुलम तमिलनाडु। नेक्स्ट है उद्योग धंधे। देखिए उद्योग धंधों को कायदे से देख लीजिए।
ये है जूट उद्योग। जूट उद्योग में क्या होता है, सबसे पहले पानी में जूट को दबा दिया जाता है, इससे सड़ जाती है। उसके बाद छाल से रेशा निकाला जाता है, रेशे को बटा जाता है, उसके बाद में इसका सामान तैयार किया जाता है। चाय उद्योग, चाय की पत्तियाँ इस तरीके से काटी जाती हैं। देखो चाय की पत्तियाँ भी चुन रही हैं लेडीजें, और चाय की पत्तियों को चुनने के बाद में फिर क्या होता है, इस तरीके से देख लीजिए, ये चाय की पत्तियाँ चुनी जाती हैं <clears throat> और चुनने के बाद पत्तियों को सुखाया जाता है। सुखाने के बाद फिर पत्तियाँ छांट कर किस्में तैयार की जाती हैं, और किस्में तैयार करने के बाद कहाँ पहुँच गए भाई, किस्में तैयार करने के बाद इसको डिब्बे में भरा जाता है, और डिब्बे में भरने के बाद फिर चाय का निर्यात किया जाता है। ये चाय का निर्यात किया जाता है इस तरीके से। और ये रही जूट की खेती, इस तरीके से पानी में दबा दिया जाता है इसको, ठीक है। और अगला है रबड़ उद्योग। रबड़ उद्योग देख लीजिए। रबड़ उद्योग, रबड़ के वृक्ष से इस तरीके से ये काट दिया जाता है, काट करके दूध निकाला जाता है। दूध को गर्म करके सामान्य रसायन, इसमें रसायन डाल करके दूध को फाड़ दिया जाता है, और फटे दूध से तत्व छान लिए जाते हैं, पानी बाहर निकाल दिया जाता है और उसको सुखाया जाता है। सुखा करके रबड़ की चादर तैयार की जाती है। ये देखो सूख रही हैं रबड़ की चादरें, सूख रही हैं। और इसके बाद में क्या किया जाता है, इसको वस्तु निर्यात के लिए, वस्तु निर्माण के लिए तैयार कर लिया। तो इसको वस्तु, ये टायर वगैरह और काफ़ी चीज़ें रबड़ की बनाई जाती हैं, वो इससे बनाई जाती हैं। तो ये भी क्वेश्चन मोस्ट इम्पॉर्टेंट की श्रेणी में है, इसलिए हमने इस चित्र से इनको सेलेक्ट किया है। और इसके बाद में फिर अगला है कहवा बनाने की प्रक्रिया। पेड़ से फल को तोड़ा जाता है, ये पूछा जा चुका है टेट की परीक्षा में। कहवा निर्माण की प्रक्रिया, पेड़ से फल को तोड़ा जाता है, फिर बीजों को धूप में सुखाया जाता है, बीजों पर पॉलिश करके आवश्यकता अनुसार प्रयोग लाया जाता है। तो इसके क्रम बने हुए हैं। देखिए, पेड़ से फल को तोड़ना नंबर एक पे है, दो पे है फल काट कर इससे बीज निकालना, नंबर तीन पे बीजों को धूप में सुखाना, नंबर चार पे सूखे बीजों को बोरे में भरकर निर्यात करना और बीजों पर पॉलिश करके आवश्यकता अनुसार प्रयोग करना। ये इस तरीके से देखो बीज तोड़ रहे हैं, फिर इनको ये सुखा के पॉलिश लगा रहे हैं। इसके बाद में है नमक उद्योग। इस तरीके से क्यारियाँ बना करके समुद्र का पानी भर दिया जाता है, पानी सूख जाता है, नमक तैयार हो जाता है। नेक्स्ट है लोह इस्पात उद्योग। निजी क्षेत्र में है टाटा आयरन एवं स्टील कंपनी जमशेदपुर झारखंड में है, और आयरन एवं स्टील कंपनी इसको ये पश्चिम बंगाल में है। और Visvesvaraya iron and steel company Visco, ये कर्नाटक में है, ठीक है। तो ये निजी क्षेत्र की हैं तीन। इसके बाद हम सरकारी क्षेत्र में या सार्वजनिक क्षेत्र में हैं। छत्तीसगढ़ में भिलाई, पश्चिम बंगाल में दुर्गापुर, उड़ीसा में राउरकेला और झारखंड में बोकारो। सूती वस्त्र उद्योग, अहमदाबाद सूती वस्त्र उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, भारत का मानचेस्टर इसे कहा जाता है। ओसाका जापान देश का सूती वस्त्र उद्योग है, इसे जापान का मानचेस्टर कहा जाता है। अगला है सिलिकॉन घाटी, संयुक्त राज्य अमेरिका के कैलिफोर्निया में स्थित है सिलिकॉन घाटी। अब भारत की सिलिकॉन घाटी किसे कहते हैं? बेंगलुरु को कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोनों, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगला है वायुयान उद्योग। भारत में वायुयान उद्योग कान बेंगलुरु, कानपुर, लखनऊ, नासिक, कोरापुट ये उड़ीसा में है। और रेलगाड़ी के इंजन ये चितरंजन पश्चिम बंगाल में है और वाराणसी उत्तर प्रदेश में है। और रेल के डिब्बे श्री पेरम्बटूर ये तमिलनाडु में, कपूरथला पंजाब में रेल के डिब्बे बनाए जाते हैं। तेल शोधन कारखाना डिगबोई मोस्ट इम्पॉर्टेंट, नूनमती गुवाहाटी में है, बरौनी बिहार में, अंकलेश्वर गुजरात में, चेन्नई मथुरा और मुंबई हाई। मुंबई हाई और मथुरा ये ज़्यादा एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, ट्रेंड किए हैं, तो इम्पॉर्टेंट करके इनको लिख लीजिए। वीडियो को थोड़ा जल्दी ले चल रहे हैं क्योंकि हमारी आदत नहीं है आपका समय बर्बाद करना। अगर किसी भाई को समस्या आ रही हो तो वीडियो को स्लो करके देख लीजिए। नेक्स्ट है भारत के सड़, प्रमुख सड़क मार्ग, राष्ट्रीय राजमार्ग वन, राष्ट्रीय राजमार्ग एक है N H one, national highway one, Delhi से अमृतसर। राष्ट्रीय राजमार्ग टू एन एच टू दिल्ली से कलकत्ता। राष्ट्रीय राजमार्ग सेवन एन एच सेवन वाराणसी से कन्याकुमारी। अगला है भारत में बावन दशमलव बत्तीस लाख किलोमीटर लंबी सड़कें हैं। राष्ट्रीय राजमार्ग की कुल लंबाई एक लाख चार सौ पचहत्तर किलोमीटर है। सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट को सिलेक्ट किया है ओनली NCERT book से। कोई भी मेरे किसी भी वीडियो में आपको फालतू की चीज़ नहीं मिलेगी, बेकार की चीज़ नहीं मिलेगी, और कुछ चीज़ें जो ऐसी होती हैं समय बर्बाद करने वाली वो हम कह नहीं पाते हैं। स्वर्णिम चतुर्भुज राजमार्ग, किस किस वीडियो में क्या करते हैं, चार छः दस मिनट का समय जो है अपना इंट्रोडक्शन और बातें करने में लोग दे देते हैं, ये हमारे बस की बात नहीं है, मेरे पास समय बहुत कम है। यह देश के चार महानगरों दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई को जोड़ते हुए लगभग अट्ठावन सौ छियालीस किलोमीटर सड़क मार्ग है स्वर्णिम चतुर्भुज योजना। अगर ये पूछा जाए ये स्वर्णिम चतुर्भुज योजना किस प्रधानमंत्री के शासनकाल की है, तो ये माननीय अटल बिहारी वाजपेयी उस समय प्रधानमंत्री थे, उनके समय की है, अटल बिहारी वाजपेयी जी के, ठीक है। और उत्तर दक्षिण एवं पूर्व पश्चिम गलियारा जम्मू और कश्मीर से श्रीनगर, तमिलनाडु से कन्याकुमारी तक विस्तृत 4016 किलोमीटर लंबा सड़क मार्ग ये उत्तर दक्षिण गलियारा कहलाता है। और पूरब पश्चिम गलियारा असम से सिलचर से, असम के सिलचर से गुजरात के पोरबंदर तक 3640 किलोमीटर लंबा सड़क मार्ग ये पूरब पश्चिम गलियारा है। रेल मार्ग, भारत में रेल मार्ग की लंबाई छाछठ हज़ार छः सौ सतासी किलोमीटर है और भारत में पहली रेल, मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, अठारह सौ तिरपन में मुंबई से थाने के मध्य चौंतीस किलोमीटर लंबे मार्ग पर चलाई गई थी। कोंकण railway महाराष्ट्र के रोहन नामक स्थान से गोवा होते हुए कर्नाटक के मंगलौर स्थान तक 760 किलोमीटर लंबा रेल मार्ग है। 26 जनवरी 1950 में प्रारंभ हुआ।
ये जो रोहन लिखा हुआ है इसको रोहा कर लीजिए, रोहा नामक, ठीक, रो, हाँ, मुंबई का एक स्थान है रोहा, महाराष्ट्र, सॉरी महाराष्ट्र से का स्थान एक रोहा, वहाँ से गोवा होते हुए कर्नाटक, कर्नाटक के मंगलौर स्थान तक।
नेक्स्ट है भारत में हवाई जहाज की प्रथम उड़ान सन 1911 में इलाहाबाद से नैनी के मध्य हुई थी। इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में है। कहाँ है? उत्तर प्रदेश में है। और सन उन्नीस सौ तिरपन में भारतीय वायु यातायात की व्यवस्था केंद्र सरकार ने अपने हाथ में ली। भारतीय डाक प्रणाली की शुरुआत, मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, भारतीय डाक प्रणाली की शुरुआत अठारह सौ सत्रह सौ छाछठ ईस्वी में हुई है। इंटरनेट पर प्रयोग किए जाने वाले डब्ल्यू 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 का विस्तारित रूप है। ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। वर्ल्ड वाइड वेब इसका फुल फॉर्म होता है। जनगणना 2011 के अनुसार भारत के तिहत्तर प्रतिशत जनसंख्या साक्षर है, जबकि उत्तर प्रदेश में सड़सठ दशमलव सात प्रतिशत जनसंख्या ही साक्षर है। भारत में सर्वाधिक साक्षरता वाले राज्य क्रमशः केरल, मिजोरम और गोवा है, जबकि न्यूनतम साक्षरता वाले राज्य बिहार, अरुणाचल प्रदेश और राजस्थान है। राष्ट्र जनगणना 2011 के अनुसार भारत में नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत इकतीस दशमलव दो प्रतिशत है, यानी शहर में निवास करने वाली जनसंख्या की बात कर रहे हैं। भारत विश्व का दो दशमलव चार प्रतिशत क्षेत्रफल है और सोलह दशमलव सात प्रतिशत जनसंख्या यहाँ निवास करती है। उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का सात दशमलव तैंतीस परसेंट है और सात दशमलव तैंतीस प्रतिशत में सोलह दशमलव पाँच प्रतिशत जनसंख्या भारत की उत्तर प्रदेश में निवास करती है। अर्थात जनसंख्या के विश्व में जनसंख्या का प्रतिशत के हिसाब से भारत की जनसंख्या अधिक है और भारत में जनसंख्या के प्रतिशत के अनुसार भारत उत्तर प्रदेश की जनसंख्या बहुत है। तो ये कुछ खास पॉइंट थे भूगोल के जो मैंने आपके सामने रखे। फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।